दॉक्टर आईशा हुसायन कराथ चीज से अपने किसी दोस के पीछे बैटती हैं खुछ चलाती हूँ अच्छा बाइक्स चलाती हैं कौन सी बाइक आपकी फेवरेट है क्यों आना चाहती है इस शो में मैं लोगों को ये प्रूफ करना चाहती हूँ कि मैं भी वक्कार की तरहा बहुत डेरिंग हूँ मैं काफी इंस्पारिड हूँ आपसे जो आप चैरिटी के लिए काम करते हैं तो बहुत अच्छा है ये आपने कभी चैरिटी के लिए कुछ किया है? मरीजों का मुफ्त इलाज करती है? जितना मुझसे हो सकता है किसी घर पे जाके उसके हेलप करना मैं अपनी तरफ से करती हूँ क्या कर सकती है? नीचे काफी शोर मच रहा था कि वकार कुछ उपर ऐसा डेर जेरा है कि कोई नहीं कर सकता हूँ अच्छा कैसे पता चला आपको किसी ने बताया क्या कर वार हूँ नई वो तो नहीं पता लेकिन मतलब कुछ पता नहीं है क्या हो रहा है बस मैं ये कर लूँ बस डेर तो डेर तो डेर होता है ना अच्छा आपको ये बात पता है कि एक इंटरस्टिंग परस्टनलिटी होने के लिए जरूरी है कि आप इंटर्टेनिंग भी हो वो डेर बात में देखते हैं वो डेर का koy इतना चक्कड नहीं है वो नहीं कर पाते है वो लड़कों के लिए चैल्नज है आप कहां से करेंगी क्यों ऐसा कौन सा मतलब काम है जो लड़के का अच्छा तो आप बोब लड़की है शान अबाशान चलेंगे हम सारी जिंदगी मर्दों के साथ रहेंगे जो मर्द कर सकता है मैं भी करूँगी वो करूँगी क्यों मैं जब मैं बाइक चला सकती हूँ है भी बाइक चला सकती हूँ तो आपको अंदाजा है क्या चालेंज दे रहो मैं यहाँ जो भी है क्या चीज़ है स्नेक कभी सापों को पकड़ा है देखा है पर पकड़ा नहीं कराची से तालूग है कहां से तालूग है आपका सवाथ से तालूग है सवाथ से तालूग है जब ही मैं कहूँ एक्सप्रेशन क्यों नी चेंज हुए निकाले क्या करना हो कैसे अगर नाक की है क्या करना ही या तो बिल्कुल एक्स्प्रेशन लेस लडकी हो ये बाद सुनके काफी सारे लोगों की हवाइं गुमों गए तुमगर यहां यहां से अगर दिमाग तक चला गया ना तो दिमाग हमेशा के लिए घुम जाएगा हाजी कैमरे में कहें आप अपनी मर्दी से कर रहे हैं जल्दी से बोलें इसमें कोई भी मसले होगा कौन जिम्मेदार होगा बताएं मेरा नाम डॉक्टर आईशा हुसाइन है और वकार ने जो ये चैलेंज मुझे दिया है इसमें कोई अगर प्रॉबल्म होगी कौन जिम्मेदार है मैं खुद जिम्मेदार हूँ सारे चैलेंजिस एच टीवी की मेडिकल सुपर्विजन टीम के सामने करवाए जाते हैं इसलिए कभी भी इस खतरनाक स्टंड को किसी भी जगा करने की कोशिश ना करे अब वक्त आ गया है कि आपकी दिलों की धरकनों का इंतिहान लिया जाए कमजोर दिल हजरा आप इस चैलेंज को ना देखें हार माननी है तो हार मान लो कमउन शाबाश कमउन आईशा आप बहुत जफर्दस कर रही हो अराम अराम से बिलकुल अराम अराम से कमउन अराम से आईशा कमउन अराम से बिलकुल अराम से पैनिक नहीं करना पैनिक नहीं करना अराम से बिलकुल और अलग से नीचे नहीं करना चाहिए अराम से बिलकुल अराम से नहीं जाना चाहिए तो हो गया हो गया कोई बात कमउन बात कुछ नीं सोचो कुछ भी नहीं है चाबश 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 अरे दुनिय घते है की अशा बस यह सोचों के दुनिया हिल जाएगी कमोन अराम से ब्ल र्ण जहां प्राब्लमोन हो छोड़ देना प्राब्लमोन यह प्राब्लमोन यह छोड़ दो शाबाश, कमोन, कमोन, आईशा मूँ पकड़ लिया, बिल्कुल अराम से करना है, अराम से, पूरी दुनिया हिलने वाली है, चैलिज देखे, कमोन, आईशा बिल्कुल अराम से करो, बिल्कुल हो गया, आगे, मूँ नहाएर आगे, कमोन, आईशा, कमोन, शाबाश, अगर, अ अंदर नीजाने देना अंदर नीजाने देना अभी इत्री बहुत आला बहुत आला बस पकड़ लिया है अराम से मूँ पकड़ो आराम से आएका भाहिर माश्च वाव। बहुत बढ़न साइशा कमाच अश्ग मैं बहुत आला यार हो गया, हो गया बहुत अराम से, अराम से बोह हो जबर्दस, आप जबर्दस हो गया, हो गया बलके यार ज्यादा तेज नहीं, अराम से लाओ अराम से वाव, बहुत सबर्दर टाईशा बहुत अराम से लगव हो गया, हो गया, बस केचो, केचो बहुत सबर्दर टाईशा उपाहँ आजिया, बहुत सबर्दर सुनिया हो जाएगी, बहुत अलार आईशार उसको छोड़ो, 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 कोई बात नीए, बहुत आला किया अराम से बैठो, बїटो, बहुत जबरत। मैंने आज तक जितने शोष किए हैं, और जितने शोष दुनिया के देखे हैं, मुझे याद नी पढ़ता कहीं भी किसी आम कंटेस्टन्ट ने इतना हिम्मत वाला काम किया हो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर आईशा को जितना सपोर्ट कर सकते हैं करें जितना प्रमोट कर सकते हैं इस वीडियो क्लिप को करें क्योंकि हमारे मुल्क में जब भी कोई ऐसा काम किया जाता है तो लाकों लोग इसमें खामियां ढूनना शुरू कर देते हैं सिर्फ ये सोचें कि यही चैलिंज अगर पडूसी मुल्क में किसी ने किया होता या किसी वेस्टन कंट्री से किया जाता तो आप सभी कह रहे होते क्या बात है मैं चाहता हूँ कि आज डॉक्टर आईशा को इतना सपोर्ट किया जाए कि उसने आते ही पहले अटेम्ट में एक ऐसा चैलिंज करके दिखाया है जिसको करना तो दूर की बात देखने के लिए भी बहुत हिम्मत चाहिए डॉक्टर आईशा आपकी हिम्मत को मेरा सलाम है